नमस्कार, पिछले वीडियो में हमने बात की थी विद्या संबल योजना दो 2021 के बारे में और इसके संबंध में हमने बताया था कि विद्या संबल योजना क्या है और ये किस प्रकार से लागू होने वाली है। तो आपको बता दें, विद्या संबल योजना Guest Faculty के रूप में कार्य करने वाले उन साथियों के लिए है जो संबंधित पद के लिए योग्यता रखते हैं और सरकार उन्हें Guest Faculty के रूप में सरकारी कॉलेज और सरकारी स्कूल में कुछ समय के लिए रखेगी। एक ऐसी योजना है। अब इसके बाद में कुछ साथियों के कमेंट्स थे कि इस योजना का लाभ कब से मिलने वाला है या फिर इसके लिए निर्धारित योग्यता क्या है, और कुछ साथी ये पूछ रहे थे कि इसमें कौन आवेदन कर सकता है, और एक सवाल जो हर बार पूछा जाता है कि इसके आवेदन कब से शुरू होने वाले हैं। और एक और बात जो वास्तव में सोशल मीडिया पर फैल रही है कि इसके माध्यम से सरकारी नौकरियां खत्म होने वाली है, तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं होने वाला है, क्योंकि ये एक Guest Faculty के रूप में शिक्षकों की जो रिक्तता है उसकी पूर्ति मात्र के लिए की गई है और इसमें पद खत्म नहीं हो रहे हैं, बल्कि कुछ समय के लिए, क्योंकि जो भर्ती प्रक्रिया है वो लेट हो रही है, जिसके चलते उन्हें एक अल्टरनेटिव रूप में अपनाया गया है। ठीक है, अब इसके बाद में इस वीडियो में हम जो बात करेंगे वो ये करेंगे कि किस पद के लिए क्या योग्यता निर्धारित होगी। सबसे पहली बात ये है कि ये योजना है, ये राजस्थान सरकार सरकारी विद्यालयों और महाविद्यालयों में Guest Faculty के रूप में कार्य करवाने के लिए शिक्षकों की नियुक्ति करेगी। ये पूर्णतया अस्थायी होने वाला है, इन्हें किसी प्रकार से स्थायी ना भविष्य में किया जाना है। ये केवल और केवल एक अल्टरनेटिव है, जब तक कोई वैकेंसीज पूरी नहीं हो जाती तब तक उन पदों को भरा रखा जा सके। अब इसमें अगर देखा जाए तो Guest Faculty के रूप में दो तरह से कार्य करेंगे, दो क्या तीन तरह से। एक तो इसमें कहा गया है कि विद्यालय स्तर पर, दूसरा महाविद्यालय के स्तर पर, तीस ठीक है। अब इसमें एक तो शिक्षकों के पद होंगे, उसके बाद में लैब असिस्टेंट या लैब टेक्नीशियन के रूप में भी कार्य करने के लिए भी उन्हें रखा जा सकता है। विद्यालय में अगर देखा जाए तो सामान्यतया फर्स्ट ग्रेड, सेकेंड ग्रेड और थर्ड ग्रेड ये अध्यापक होंगे जो इन्हें Guest Faculty के रूप में रखा जा सकता है। इसकी प्रक्रिया हमने आपको पिछले वीडियो में भी बताई थी कि ये पूर्णतया संस्था प्रधान के द्वारा एक अपनाई गई प्रक्रिया होगी, जिसके माध्यम से उसका चयन किया जाएगा और निर्धारित योग्यता रखने वाले अभ्यर्थियों को इसके लिए नियुक्त किया जाएगा। ठीक है, अब इसके बाद में जो अध्यापक अलग-अलग श्रेणी के होंगे, जिस प्रकार से स्थायी नियुक्ति के लिए जो योग्यता निर्धारित की गई है वही योग्यताएं यहाँ पर भी जरूरी है। और कुछ साथी ये पूछ रहे थे कि क्या अपीयरिंग वाले स्टूडेंट, जैसे कि बीएड फाइनल ईयर का हो या फिर एमए फाइनल ईयर का हो तो क्या वो इसके लिए आवेदन कर सकता है? तो बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इसके लिए जब भी कोई विज्ञप्ति निकाली जाएगी किसी संस्था के द्वारा या जिला स्तरीय कमेटी के द्वारा तो वहाँ पर पूर्णतया आपकी योग्यता उस समय कंप्लीट होनी चाहिए। अगर कंप्लीट नहीं है तो आपको बिल्कुल भी उसमें शामिल नहीं किया जाएगा। और लैब असिस्टेंट का जहाँ तक प्रश्न है, काफ़ी लोग पूछ रहे थे कि लैब असिस्टेंट के लिए क्या योग्यता निर्धारित है। तो लैब असिस्टेंट साइंस स्ट्रीम का पद है, तो इसमें बीएससी साइंस में होना बहुत ज़रूरी है, तो ये इसकी योग्यता है। और ये इसमें दरअसल वही योग्यताएँ होगी जो स्थायी नियुक्ति में योग्यता निर्धारित की गई। अब जैसे मान के चलिए आप फर्स्ट ग्रेड इस वक्त लगना चाहते हैं तो आपके पास पीजी होना चाहिए। पीजी मतलब MA, MSc, MCom plus BEd होना ज़रूरी है। उसके बाद में अगर आप सेकंड ग्रेड लगना चाहते हैं तो आपके पास बीए बीएड होना चाहिए। और इसके बाद में अगर आप थर्ड ग्रेड लगना चाहते हैं तो बीए बीएड या फिर बीएसटीसी भी हो सकते हैं लेवल फर्स्ट के लिए, ठीक है। और लैब असिस्टेंट की मैंने आपको योग्यता बताई दी। और उसके बाद में बात करते हैं महाविद्यालय में, यानी कि कॉलेज स्तर पर असिस्टेंट प्रोफेसर भी होंगे, एसोसिएट भी होंगे और प्रोफेसर भी होंगे। और सामान्यतया जो निजी अभ्यर्थियों की जहाँ तक प्रश्न है तो उन्हें असिस्टेंट प्रोफेसर ही लगाया जा सकता है। तो उसके लिए जो योग्यता निर्धारित की गई है पीजी और नेट, नेट हो सकता है, सेट हो सकता है, कोई भी हो, तो इसके लिए आप एलिजिबल होंगे। पीजी मतलब आप संबंधित विषय में आपका पीजी होना चाहिए, इसके साथ साथ आप नेट उत्तीर्ण होने चाहिए। उसके बाद में ज़्यादातर प्रश्न ये पूछा जाता है कि क्या अपीयरिंग वाले इसमें आवेदन कर सकते हैं, तो अपीयरिंग का इसमें कोई किसी प्रकार का प्रावधान नहीं है, क्योंकि जो वैकेंसीज निकलती है उसके लिए आपको अपीयरिंग का इसलिए मौका दिया जाता है क्योंकि जब तक वो वैकेंसी पूरी नहीं हो जाती तब तक आप वो योग्यता हासिल कर लेते हो। लेकिन यहाँ पर ऐसा प्रश्न नहीं है क्योंकि ये विज्ञप्ति उन्हीं दिनों में निकलेगी जिस दिनों में ये पूरी भी कर ली जाएगी प्रक्रिया। तो ऐसी स्थिति में अपीयरिंग का इसमें बिल्कुल भी प्रश्न नहीं रहता है। जिसके पास कंप्लीट योग्यता है वही इसके लिए आवेदन कर सकता है। और उसके बाद में रहता है कि ये कितने समय तक रखा जा सकता है, ये डिपेंड करता है संस्था प्रधान पर। इसके साथ साथ वो पद जब तक भरा नहीं जाता है जिस पद के लिए आपको नियुक्त किया गया है, जो पद वहाँ रिक्त है, जैसे कि आपने मैथ्स के असिस्टेंट प्रोफेसर के रूप में वहाँ पर नियुक्ति पाई है, तो इसी स्थिति में जब तक आरपीएससी के द्वारा असिस्टेंट प्रोफेसर वहाँ नियुक्त नहीं किया जाता है एक स्थायी नियुक्ति के रूप में, तब तक आप उस पद पर बने रह सकते हैं। उसके बाद में स्वतः ही आपका पद समाप्त हो जाएगा जैसे ही कोई असिस्टेंट प्रोफेसर अपॉइंटेड होता है वहाँ पर, यानी कि वहाँ पर जैसे ही नियुक्ति होती है किसी नए असिस्टेंट प्रोफेसर की, तो आपका पद स्वतः ही समाप्त मान लिया जाएगा। तो आप यूँ समझ सकते हैं कि ये जो भर्ती है, ये भर्ती प्रक्रिया पूर्णतया संस्था प्रधान के अनुसार ही होने वाली है। और जहाँ तक डिस्ट्रिक्ट लेवल की कमेटी का प्रश्न है तो डिस्ट्रिक्ट लेवल की कमेटी उन विद्या विद्यालयों के लिए, महाविद्यालयों के लिए कार्य करेगी जो संस्था प्रधान इस हेतु स्वयं कार्य नहीं करना चाहते हैं। और संस्था प्रधान अगर चाहता है तो स्वयं भी इस स्तर पर कोई किसी को भी नियुक्त कर सकता है, बस शर्त है कि वह व्यक्ति निर्धारित योग्यताएं रखता हो। जिस पद के लिए उसे नियुक्त किया जा रहा है उसके बाद वह योग्यता होनी जरूरी है। तो इस प्रकार से आप इसको समझ सकते हैं। और एक प्रश्न कि ये कब से शुरू होने वाले, तो इस, इसको लेकर अभी तक कुछ नहीं कहा जा सकता, क्योंकि 30 तारीख को जो आवेदन, आवेदन क्या एक आदेश निकला है उसके तहत केवल ये बातें बताई गई कि इस प्रकार से ये विद्या संबल योजना में नियुक्ति होगी, लेकिन इस और विस्तृत रूप में इसके संबंध में किसी प्रकार की कोई भी विज्ञप्ति अभी तक नहीं आई है। और विज्ञप्ति का जहां तक प्रश्न है तो राजस्थान के स्तर पर कोई विज्ञप्ति नहीं आने वाली है। जिस संस्था में जो पद खाली है उस स्तर पर भी ये हो सकती है। तो आप अपने संबंधित या फिर स्थानीय क्षेत्र के विद्यालयों, महाविद्यालयों में इस ओर आप वहां पर इंक्वायरी कर सकते हैं, वहां पर पूछ कर भी पता कर सकते हैं। धन्यवाद।